हमने मंदिर और मस्जिद से निकाल के लोगों को शुरू किया, पॉलिटिकल पार्टीज को मजबूर किया इलेक्ट्रिसिटी के बारे में बात करने। आम आदमी को आपके गोवा ने एक्सेप्ट किया आम आदमी पार्टी को। आम आदमी पार्टी कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं, it's a political revolution to India. हमको हमें एक कश्मीरी को ना इस्तेमाल किया जाता है, हमेशा इस्तेमाल, इमोशनली ब्लैकमेल किया जाता है। कभी ये ब्लैकमेल किया जाता है कि 370 आएगा। साल में इंडियन हिस्ट्री, पॉलिटिकल हिस्ट्री में किसी ने 10 साल में नेशनल पार्टी नहीं बनाई। मजहब की सियासत करने वाले, रीजन की सियासत करने वाले और रिलीजन की सियासत करने वाले बहुत हैं।
आप देख रहे हैं Kashmir News Service, मैं हूं आसिफ मलिक। आज हमारे साथ वो शख्सियत बात करने के लिए मौजूद है जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, Dr Nawab Nasir Aman, जो कि जम्मू कश्मीर आम आदमी पार्टी के चेयरमैन हैं। तो नासिर साहब, खैर मकदम है आपका Kashmir News Service में।
All pleasure is mine brother.
Sir, पहला सवाल मेरा आपसे ये रहेगा, केजरीवाल जी के हवाले से, वो अभी जेल में बंद है, सो इसे बताइएगा।
Sir, issue तो केजरीवाल साहब ने खुद अपने ज़ुबान से कोर्ट में बता दिया और यकीन मानिए वो जज भी दंग रह गए। सब इशू तो बहुत खुला है। इशू ये है कि वो हिंदुस्तान को एक नया हिंदुस्तान बनाना चाहते थे, वो हिंदुस्तान की सियासत में एजुकेशन को लाना चाहते थे, वो हिंदुस्तान की सियासत में हेल्थ सर्विस को लाना चाहते थे, लेकिन देखा नहीं जाता है। देखिए, मज़हब की सियासत करने वाले, रीजन की सियासत करने वाले और रिलीजन की सियासत करने वाले बहुत हैं, लेकिन डेवलपमेंट के नाम पे वोट तो आप लेते हैं लेकिन डेवलपमेंट करते नहीं हैं। केजरीवाल सर को, एक सिटिंग सीएम को, एक बहुमत से जिताने वाले सीएम को अगर आप अरेस्ट करते हैं <laughs> तो ये आप बेइज्जती केजरीवाल सर की नहीं करते हैं, ये आप उन वोट्स की बेइज्जती करते हैं जो लाखों वोट्स ने उनको जिताया है। सर, इसकी टाइमिंग भी देखिए आप, इसकी टाइमिंग वो है जब उनको लगता है कि केजरीवाल सर अगर घूमे पूरे हिंदुस्तान में तो नवीयत बदल जाएगी इलेक्शन के तौर पर।
तीन लीडर आम आदमी पार्टी के, चाहे संजय राउत की बात करें हम, चाहे वो एजुकेशन मिनिस्टर थे वहाँ पर उसकी बात करें, मसला क्या है सर?
<laughs> सर, मसला सीधा सीधा ये है कि मौजूदा गवर्नमेंट आपसे डरती है। उनको ये लगता है कि कहीं ना कहीं अगर ये लोग मार्केट में आ गए पूरी तरह से, सर हमारा जो पॉलिटिकल है और political startup is ten years old, दस साल में इंडियन हिस्ट्री, पॉलिटिकल हिस्ट्री में किसी ने दस साल में नेशनल पार्टी नहीं बनाई। आपने एजुकेशन मिनिस्टर की बात की, मनीष सिसोदिया की बात की। मनीष सिसोदिया सर का नाम न्यूयॉर्क टाइम्स में फ्रंट पेज पे आता है और न्यूयॉर्क टाइम्स लिखता है कि this is the education system which should be applied to the all developing countries. Her developing countries में ये एजुकेशन सिस्टम होना चाहिए। वही इंसान डिजर्व करता है कि वो जेल में रहे। सत्येंद्र जैन सर हमारे जो हमारे हेल्थ मिनिस्टर, मोहल्ला क्लिनिक का कॉन्सेप्ट दिया उन्होंने। मोहल्ला क्लिनिक का कॉन्सेप्ट देने के बाद उस मोहल्ले में जाके देखिए और पूछिए वो लोगों से, प्राइवेट हॉस्पिटल्स बंद हो गए हैं वहाँ पे। यकीन मानिए, अगर ये सब चीज़ करने के बाद भी आपको लगता है कि कुछ कमी रह गई, आपको ये सब चीज़ करने के बाद भी आपको लगता है कि नहीं हमें हुकूमत करनी नहीं आई, तो वहाँ से निकल के पंजाब में वोट नहीं देते, तो वहाँ से निकल के आपके गुजरात में वोट नहीं देते। आपके गुजरात ने एक्सेप्ट किया आम आदमी को, आपके गोवा ने एक्सेप्ट किया आम आदमी पार्टी को। आम आदमी पार्टी कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं, it's a political revolution to India. और इसको आप जितना दबाओगे, जितना दबाओगे इस चीज़ को, उतना ही उभरेगी।
नासिर साहब, वांट आम आदमी पार्टी को कश्मीर, जम्मू कश्मीर के अंदर कहाँ देखते हैं?
सर, हमारा मानना ये है कि जो मुसीबतें, परेशानियां, ज़रूरत एक आम इंसान को, आम आदमी को है, वो गुजरात में भी वही है, पंजाब में भी वही है, कश्मीर में भी वही है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर आज कोई भी तंजीम आपके पास आती है और कहती है कि मैं आपके हॉस्पिटल ठीक करूँगा, मैं आपके स्कूल्स ठीक करूँगा, क्या आप उन पे भरोसा करोगे या हम पे भरोसा किया जिन्हें स्कूल और हॉस्पिटल ठीक करके दिखाए? क्या हमारे हॉस्पिटल ठीक है? नहीं है। क्या हमारे स्कूल ठीक है? नहीं है। देखो, ये जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं, अनफॉर्चुनेटली कश्मीर में इनको ना कहीं ना कहीं वो विरासत के साथ, क्योंकि मेरा चाचा, माँ, मेरा मेरा बुज़ुर्ग एक नेशनल कॉन्फ्रेंस को वोट डालता था या किसी और पार्टी को वोट, इसलिए मुझे भी डालना है। नहीं, ये दोस्तों ये कलमा नहीं है, ये पॉलिटिकल पार्टी और इनका काम सिर्फ और सिर्फ ये है कि जाओ और अपना जो वन लाख एटीन थाउजेंड करोड़ का जो बजट आता है उस बजट को इस्तेमाल करना। देखिए दोस्तों, सर मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमने मंदिर और मस्जिद से निकाल के लोगों को शुरू किया, पॉलिटिकल पार्टीज़ को मजबूर किया इलेक्ट्रिसिटी के बारे में बात करने के लिए। अगर आज कोई भी पार्टी, वो अपनी पार्टी हो, फराई पार्टी हो, फलानी पार्टी हो, और कोई भी पार्टी बात करती है कि हम 200 यूनिट फ्री करेंगे, वो कॉन्सेप्ट किनका है? वो कॉन्सेप्ट तो हमारा है दोस्त। गवर्नमेंट में आपको आप एक नंबर पे कॉल करते हो, वो आपको घर आके आपके डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करके जाता है। सर, अगर ये सब चीज़ हमारी ज़रूरत नहीं है कश्मीर की, तो आम आदमी पार्टी की भी ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ सब चीज़ ठीक है तो आम आदमी पार्टी की भी ज़रूरत नहीं, dr Nawab की भी ज़रूरत नहीं। लेकिन हकीकत ये है कि हमने सिर्फ आश लगाई है, तब भी आश लगा के थे, आज भी आश लगा के है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेट हमको हम एक कश्मीरी को ना इस्तेमाल किया जाता है, हमेशा इस्तेमाल, इमोशनली ब्लैकमेल किया जाता है। कभी ये ब्लैकमेल किया जाता है कि 370 आएगा, अगर हम नहीं आ रहे तो 370 जाएगा।
अब ये बोला जाता है हम आएंगे तो 370 वापस आएगा। यार
सर, कश्मीर के लोगों के पास जाएंगे आप, क्योंकि पार्लियामेंट इलेक्शंस आने वाले हैं, क्या क्या आम आदमी पार्टी यहाँ पर पार्टिसिपेट करेगी?
सर, हम इंडियन अलायंस के साथ और हम अलायंस का मज़हब जो होता है, धर्म जो होता है, हम बहुत अच्छी तरह से निभाना जानते हैं। हम जब किसी को वर्ड देते हैं तो अपने वर्ड पे रहते हैं। हम इंडियन अलायंस के साथ हैं। हम चौदह सीटों पे पंजाब में लड़ रहे हैं, चार सीटों पे दिल्ली में लड़ रहे हैं और हिमा हिमाचल में लड़ रहे हैं। हमें जो एलोकेट किए गए हैं सीट्स, हम वहाँ पे लड़ेंगे और हम यहाँ पे दिल और जान से पूरे शिद्दत से सपोर्ट करने वाले हैं इंडियन अलायंस के कैंडिडेट को।
सर, हर्षदेव सिंह, मतलब जम्मू कश्मीर सियासत में उसका बड़ा नाम है, वो क्यों बाहर निकले आम आदमी पार्टी से, reason?
Sir, Harshdev is a good friend and is a nice person. देखिए, पॉलिटिकली क्या होते हैं, अलग अलग अपने कैरियर कैरियर विचारधाराएं होती हैं। अब आजकल के ज़माने में जिसे सर हो प्यारा, वो जिसे अपनी ज़िंदगी हो प्यारी, वो यहाँ से लौट जाए। अब आम आदमी पार्टी में तो वही ठहरेगा जिसने जेल की सलाखों के पीछे रोटी खाने को अपने आप की तैयारी की होगी। तो पुराने एमपी साहब को किसी ने देखा है क्या? यार शक्ल तक याद नहीं उन लोगों की। हम बाइकआउट करते हैं तो कुछ नहीं मिलता हमको। आज मुझे बहुत सारे दोस्तों ने बोला, ये सियासत क्यों क्यों करते हो, सियासत गंदी चीज़ है, आप डॉक्टर हो, आपके बिजनेसेस चलते हैं, आप क्यों करते हो सियासत? मैंने कहा यार देखो, मेरी मेरे बच्चे आने वाले हैं, पुवत आने वाली है, कुछ ना कुछ तो हमें करना पड़ेगा। इस सियासत में उतर के सियासत, गंदी सियासत को ठीक करना पड़ेगा। और मुझे लगता है आज का एजुकेशन एजुकेटेड आदमी जो है, जो आज तलब करता है, फोर्थ क्लास की एम्प्लॉयमेंट निकलती है तो बागे बागे हज़ारों लाखों लोग एप्लीकेशन डालते हैं। यार थ्री टायर का आपके पास है, आपके पास बीडीसी है, डीडीसी है, आपके पास पंचायती है, सरपंच है, सब में घुस जाओ सब।
मैं Dr Nawab Nasir Aman की जानिब से क्या पैगाम रहेगा जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए?
मेरा ये पैगाम रहेगा दोस्तों कि देखिए, ज़िंदगी जो है ना, लाइफ इज़ वेरी शॉर्ट। हम लोग आ, पैसे, रुतबे, मकान, गाड़ियों के पीछे भागते हैं, लेकिन लाइफ इज़ वेरी शॉर्ट। वो अगर भाग के हमने हासिल भी कर लिया तो एक दिन तो मर जाना है इंसान। दोस्तों, कुछ ऐसा कर जाओ कि जिस दिन मरो उस दिन कुछ तो लगे कि ये ज़मीन में कुछ खाली हो गया। My my wish and my advice and my request to all my sincere people of this Kashmir, the people who think that they are educated, not the degree holder people, the people who are literate here, they should come out. They should have the voices. They should, they should go out and support those people who are real voices of this place. अगर जब तक अच्छे लोग बाहर नहीं आएंगे तो गंदे लोग हुकूमत करते रहेंगे। ये मेरी एडवाइस है।
KNS से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।